भारतिय जनता पाइटी की एक बैठक मंगलवार की शाम जिलाद्यक्षा मधू शर्मा की अधिक्षिता में सरस्वती शिशु मंदिर कोसी कला में संपन हुई जिसमें विभिन कारेकरमों को लेकर चर्चा की गई एवं कारेकर्ताओं की समस्याएं सुनी गई भारतिय जनता पाइटी कोसी मंदल की एक आवश्चक बैठक सरस्वती शिशु मंदिर में संपन हुई जिसमें पाइटी की जिलाद्यक्षा मधू शर्मा ने कारेकर्ताओं को बताय की पाइटी द्वारा निश्चित किये गए कारेकरम जन संपर्क गतिविधियों के बैनर त पाइटी की नीतियों को बता कर जोड़ने का कार है विजय को और आगे तक ले जाकर दूसरे दल के कारेकरताओं को जोड़ने का कारेकरें एवं महिला मोजचा, SC मोर्चा, OVC मोर्चा सभी अपने शेत्र में जाकर पाटी की रीती नीतियों से अवगत कराएंगे वही कारेकरताओं ने अपने आगे आ रही समस्याओं को लेकर जिलाद्यक्षा से शिकायत की जिस पर जिलाद्यक्षा ने आश्वासन देते हुए कहा कि जल्दी विभागी अधिकारियों से सभी समस्याओं का निदान कराया जाएगा बैटक में मंडल अध्यक्ष हुकुमचंद अगरवाल तरुन सेट जिलाद्यक्षा मधू शर्मा सहित आधी लोग उपस्तित रहे आज जो मीटिंग बिलाए गई है कोसी मंडल की इसमें हमारे जो आगामी कारिक्रम है मोधी सबकार के 8 साल अशारकाल पूरा हो रहा है उसकę उपलक्ष में 1 जुन से लेखे 14 Dुन सबके जो कारिक्रम आए है आठ साल सेवा सुशाषल और कर जाँ ऐसे करके जो हमारे 14 दिन के एक तारिक से लेखे 14 तारिक के कारिक्रम आये है उनकी पूरी रूप रेखा वित्रित योजना यहां पर बनाई गई है जिल्या इससर पर कारिक्रम होंगे साथी सक्त मंडल और शक्तिकेंद इससर पर कारिक्रम होंगे इसमें विविन हमारे सभी मोर्चे अलग-अलग कारिक्रम करेंगे महिला मोर्चा का अलग कारिक्रम है जिवा मोर्चा अलग दिकास पीर्थ बाइक रेली ले कर जाएगा इसी तरीके से ऐसी मोर्चा ऐसी हमारे जो नागरिक है उनके साथ शक्ति के इंदरिस्तर पर जन्चौपाल का कारिक्रम करेगा ओबी सी मोर्चा अलग हमारे स्वास्त शि इसी तरीके से जो हमारे लाभार थी है पूरे जिले में उनके साथ भी एक संपर्क, उनके साथ संबात का कर्कम भी रहेगा ऐसे हम एक तारिक से लेके 14 तारिक तर